नमस्कार, Capital TV Bihar के खास प्रोग्राम 24 की चौसर में आपका बहुत बहुत स्वागत है। 24 की चौसर में आज हम बात करेंगे chirag paswan की, उनकी पार्टी की, उनकी चुनावी संभावनाओं की और होने वाले गठबंधन की। chirag paswan किस खेमे में रहेंगे, एनडीए में रहेंगे या महागठबंधन में रहेंगे, ये चर्चा अभी सत्ता के गलियारे में है। लेकिन होगा क्या, chirag paswan चाहते क्या हैं और pashupatikumarparas क्या चाहते हैं, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही है कि भाजपा क्या चाहती है। क्योंकि सबसे बड़ी पार्टी भाजपा है और भाजपा अपने हिसाब से अपने पत्ते और अपने पासे फेंकना चाहती है 24 की चौसर में। तो लोजपा के लिए भी भाजपा ने एक प्लान तैयार किया है, वो है प्लान लोजपा के एकीकरण का, चाचा और भतीजा के गले मिलाने का। तो किन शर्तों पर चाचा और भतीजा गले मिलेंगे, भाजपा क्या कह रही है, क्या समझाने की कोशिश कर रही है pashupatikumarparas को और क्या समझाने की कोशिश कर रही है chirag paswan को, आइए थोड़ा डिटेल में जाते हैं। देखिए, बार-बार जब प्रधानमंत्री और अमित शाह से लोजपा के नेता मिलते थे तो वो एक चिंता जताते थे कि भाई कैसे होगा, चाचा भतीजा अलग रहेंगे तो पार्टी का क्या होगा, हमारी जीत की संभावनाओं का क्या होगा। तो दोनों नेता यही कहते थे कि इसकी चिंता आप मत करिए, ये चिंता हमारी है, हम रास्ता निकालेंगे। अब जब वक्त आ गया रास्ता निकालने का, तो रास्ता निकला क्या है, फार्मूला बना क्या है। देखिए, भाजपा का ये मन है, भाजपा ये चाहती है कि पार्टी एक हो जाए और उसके लिए जो फार्मूला तैयार किया गया है वो यही है कि जो पुरानी सीटें, जो पुराने सीट्स की संख्या थी उसको बरकरार रखा जाए। मतलब कि 6 सीटें लोजपा लड़े, एक राज्यसभा की सीट और एक विधान परिषद की सीट, ये सीटें उनको ऑफर करेगी भाजपा। इसके लिए कौन कितना तैयार होगा और इसके अलावा और क्या ऑफर है पार्टी के अंदर, वो भी हम आपको बताने जा रहे हैं। भाजपा चाहती है कि chirag paswan, जो मोदी का तीसरा टर्म है नरेंद्र मोदी का, उसमें वो मंत्री बने और अच्छे मंत्री बने, अच्छे पद के मंत्री बने, अच्छे विभाग के मंत्री बने, ताकि बिहार का विकास के लिए जो उनका सपना है बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट, उसको सपने को पूरा कर सके, उसको इम्प्लीमेंट कर सके। तो एक बड़ी जिम्मेदारी केंद्र में chirag paswan को देने के पक्ष में है भाजपा। पारस जी के लिए क्या है? पारस जी के लिए कहा जा रहा है कि पारस जी को लोजपा का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाने का भी एक प्रस्ताव उस फार्मूले में है कि दोनों चाचा भतीजा आपस में बात करके पारस जी को राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दे।
क्योंकि पारस जी की अब उम्र हुई है, उनका हेल्थ भी थोड़ा ख़राब रहता है, तो उस लिहाज से राष्ट्रीय अध्यक्ष की जिम्मेदारी जो है pashupatikumarparas को दी जाए और चिराग केंद्र में मंत्री बने। छः पद जो है, छः जो सीटें हैं वो उनको दी जाए। ज़्यादातर पुरानी सीटें ही उनको रिपीट की जाएगी, बाकी राज्यसभा और विधान परिषद की बात हम आपको बोल चुके हैं। तो ये फार्मूला भाजपा की तरफ से है। मानना है chirag paswan को, नहीं मानना है chirag paswan को, मानना है पारस जी को, नहीं मानना है पारस जी को। क्या करेंगे दोनों चाचे भतीजा? लेकिन भाजपा ने अपने तरफ से एक चौसर का ये पासा फेंक दिया है। इस पर सहमति बनाने के लिए दबाव भी है दोनों नेताओं पर कि आप मान जाइए। केवल भाजपा नहीं, लोजपा के जो पुराने लोग हैं, पुराने साथी हैं, जिन्होंने बुनियाद रखी इस पार्टी की, वो चाहते हैं कि पार्टी एक हो जाए। देखिए सूरज भान इसमें सबसे आगे हैं, उनकी इच्छा है, वो बराबर कहते हैं कि रामविलास पासवान जिस पार्टी को छोड़ के गए थे, हम वही पार्टी बनाना चाहते हैं, हम वही पार्टी देखना चाहते हैं। pashupatikumarparas और चिराग में कोई अंतर है नहीं, सब एक ही हैं, एक ही परिवार के हैं। तो परिवार एकजुट हो जाए, पार्टी एकजुट हो जाए, ये उनका सपना है। और बिहार में जो रामविलास जी के समर्थक हैं वो भी यही चाहते हैं कि पार्टी एक होनी चाहिए, क्योंकि वही पार्टी की ताकत है। बट जाएंगे तो कमज़ोर हो जाएंगे। जो अंतिम घर में दिया जलाने की बात है वो सपना सपना ही रह जाएगा अगर लोजपा दो पार्ट पे होगी तो। तो एक फार्मूला भाजपा की तरफ से दिया गया है और अगले 48 घंटे में चाचा भतीजा को ये फैसला ले लेना है, क्या उस फार्मूला का वो मानते हैं या नहीं मानते हैं। नहीं तो फिर भाजपा ने जो सीटों की संख्या तय की है उस हिसाब से अपने सीटें चाचा भतीजा के बीच वो बांट देगी। आगे की जो होना होगा सो होगा। जिस तरह से chirag paswan को लेकर कहा जा रहा है कि वो नहीं गए पीएम के दौरे में, रैली में नहीं गए, नाराज हैं, देखिए उस तरह की कोई बात नहीं है। एक जो रणनीतिक महत्व वाली चीज़ है वो ये है कि chirag paswan ये चाहते हैं कि उनकी सीटें क्लियर हो जाए, क्या होना है क्लियर हो जाए, तब वो, वो अगला स्टेप अपना लेंगे। क्योंकि कार्यकर्ताओं का, नेताओं का बड़ा दबाव है chirag paswan के सामने। उनके नेता ये कोशिश कर रहे हैं कि जल्दी फैसला हो जाए। देखिए महागठबंधन की तरफ से भी ऑफर chirag paswan को है, ऐसा नहीं है कि महागठबंधन ऑफर नहीं कर रहा है। महागठबंधन की मंशा क्या है? जिस तरह से इंडिया ब्लॉक से नीतीश कुमार को अलग किया बीजेपी ने, इंडिया ब्लॉक भी चाहता है कि chirag paswan को हम अलग कर दें। एक जो साइकोलॉजिकल वार है, तोड़ने का। एक जो साइकोलॉजिकल एडवांटेज था कि इंडिया ब्लॉक को हमने तोड़ दिया। देखिए, नीतीश कुमार के इधर आने से स्थानीय नेता भाजपा के नाराज हैं, ये सभी जानते हैं, लेकिन भाजपा नेतृत्व ने एक फैसला लिया कि इंडिया ब्लॉक को हमको कमजोर करना है, हम नीतीश कुमार को लेके आ गए हैं। उसी तरह chirag paswan के जाने से, महागठबंधन में जाने से उनके कार्यकर्ता कितने खुश होंगे ना खुश होंगे वो अलग कहानी है, लेकिन महागठबंधन चाहता है कि एक डेंट, एक सुराग किया जाए एनडीए में और chirag paswan को अपने खेमे में ले लिया जाए। उनकी तैयारी मुकेश सहनी को लेकर भी है कि मुकेश सहनी को भी लाएंगे। मुकेश सहनी तो फिलहाल नहीं है एनडीए में, लेकिन मुकेश सहनी को भी लाने की तैयारी है और चिराग पर डोरे डाल रहा है महागठबंधन कि आप चले आइए, अगर आप वहां दिक्कत महसूस कर रहे हैं तो, आपको मनमाफिक सीटें नहीं मिल रही है, हाजीपुर की सीट नहीं मिल रही है, आप चले आइए, हम देने के लिए तैयार हैं। तो ये बड़े बड़े ऑफर दिए जा रहे हैं chirag paswan को, लेकिन chirag paswan भी जानते हैं कि ज़मीनी हकीकत क्या है। जिस तरह से ramvilashpaswan हवा का रुख भांप लेते थे, chirag paswan उसी विरासत को आगे बढ़ा रहे हैं। वो भी जानते हैं कि जीत की गारंटी किधर है, लेकिन इंतजार कर रहे हैं, इंतजार कर रहे हैं भाजपा के अंतिम फैसले का, और जो फार्मूला है उसका गुना भाग क्या हो सकता है इस पर भी विचार जारी है। डिसीजन लेना है chirag paswan को कि उस फार्मूले को मानेंगे या फिर जो सीटों का प्रॉपर बंटवारा होगा उसको वो मानेंगे। महागठबंधन का जो ऑफर है वो तो अपनी जगह पर कायम है ही। तो इंतज़ार करना होगा 48 घंटे तक कि क्या होता है नहीं होता है। नीतीश कुमार की भी दिल्ली में बातचीत हो रही है, वो भी अमित शाह से बात कर रहे हैं, वहाँ भी फैसला हो जाना है। तो सहयोगी दलों को लेकर सारी चीज़ें तय हो जानी है और लोजपा का क्या होगा ये भी अगले 48 घंटे में तय हो जाएगा कि होना क्या है। और 8 के बाद जब ऐलान होगा सीटों का तो सारी चीज़ें अपने आप साफ हो जाएगी। आप देखते रहिए capital TV Bihar. आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।